Ram Ram. तो आज का वीडियो एक चीज़ थोड़ा सा इसको नोट कर लेना चाहे तो डायरी में, और कुछ भी किसी भी तरीके से नोट कर लेना, जो भी करना। एक चीज़ तुम्हें हम जो बता रहे हैं उस चीज़ पे आज ज़रा फोकस करके देखना, मतलब इसको समझना थोड़ा सा, ठीक है। आज हम बात किसके ऊपर कर रहे हैं उसके बारे में समझना ज़रा। हम यहाँ पे यार बात कर रहे हैं टाइमिंग और कैपेबिलिटी लिख दें या फिर क्षमता हम लिखे दे रहे हैं हिंदी में, ठीक है, क्षमता, टाइमिंग वर्सेस क्षमता। अब यहाँ पे हम एक तुम्हें ग्राफ बना के दे रहे हैं, इसको तुम लोग अपने पास भी नोट कर लेना, ठीक है, इसको तुम लोग अपने पास भी नोट कर लेना और जब भी तुम पढ़ने बैठो इस ग्राफ को सामने चिपका लेना। तुम्हारे पास सौ टाइम है, सौ प्रतिशत टाइम है, समझना मेरी बात बहुत अच्छे से समझ लेना, सौ प्रतिशत टाइम है तुम्हारे। जो वो क्या कहते हैं, तीन हर्डल्स आते हैं जब तुम पढ़ाई करने बैठते हो, तीन हर्डल्स आते हैं तीन तरीके के, तीन तरीके के या तीन बार। सबसे पहला जो आता है वो आएगा तुम्हारा लगभग चालीस से साठ मिनट के बीच में, जो पहला हर्डल आएगा। मतलब हर्डल का मतलब ये है जब तुम्हें लगेगा कि अब उठ जाना चाहिए, प्रभु बहुत पढ़ लिया, हो गया, अब उठ लो, तो ये टाइम होता है चालीस से साठ मिनट के बीच में। चालीस मिनट हो सकता है, पैंतालीस, पचास, साठ, कुछ भी हो सकता है। तो ये जो टाइम होता है ये पहली बार में हमारा मन करता है कि चलो अब उठ जाते हैं, बहुत पढ़ लिया। तो जब भी तुम्हें इस तरीके का मन करे तो तुमने जो अपना चार्ट लगा के रखा है उसमें लिख के रखो, जो पहला हर्डल होगा वो तब आएगा जब हमने सिर्फ पच्चीस परसेंट मेहनत की है, जब सिर्फ हमने पच्चीस परसेंट काम किया है। इतना लॉजिकल चीज़ है, अगर तुम लोग कनेक्ट कर लेगा तुम्हारी लाइफ बदल जाएगी, हम बता रहे हैं, सिर्फ sarkari naukri नहीं, किसी भी एग्जाम के लिए हम बोल रहे हैं। जब तुम्हारा पहला हर्डल, जब तुम्हें पहली बार रुकने का मन करता है या तुम्हें लगता है कि अब रुकने का मन कर रहा है, तब तुम्हारी क्षमता का सिर्फ पच्चीस प्रतिशत यूज हुआ है, सिर्फ पच्चीस प्रतिशत, पचहत्तर अभी भी तुम्हारे पास रिजर्व है। इसीलिए हम कहते हैं पढ़ाई के लिए सौ परसेंट मेहनत करनी ही नहीं है, पच्चीस परसेंट से तुम्हारा यूज हुआ है अभी तक। चलो तुमने अब ये समझ लिया कि यार अभी तो पचहत्तर बाकी है, तो क्यों उठ रहे हैं हम लोग, दूसरे में पहुंचते हैं। ये आएगा तुम्हारा ऑलमोस्ट कहीं ढाई घंटे पे, ढाई या तीन घंटे के बीच में। अब देखो मेरी बात समझना, ये जो ढाई घंटे हैं ये जरूरी नहीं एक ही बार में कि तुम सुबह से बैठे ढाई घंटे तक बैठे रहे, नहीं, हम यहाँ पे पूरी शिफ्ट की बात कर रहे हैं कि दिन का तुम्हारा दस घंटे का प्लान है, तुमने एक घंटा पढ़ लिया तो तुम्हें समझ में आ गया कि अब यार पच्चीस परसेंट हुआ और पढ़ो, तो सेकंड शिफ्ट में बैठे तुम एक डेढ़ घंटा पढ़ा, ढाई घंटे कंप्लीट हो गए, तब तुम्हें लगा कि अब रुकना चाहिए। तो जब तुम ढाई घंटा, मतलब ये घंटे के अलावा जब ढाई घंटा तुम और पढ़ लेते हो और तब रुकने का मन होता है, तब तुम्हारी जो बॉडी से एनर्जी यूज हुई होती है वो होती है ऑलमोस्ट कहीं पचास से साठ के करीब, पचास से साठ के करीब तुम्हारी एनर्जी लगी हुई होती है। अभी भी तुम्हारे पास पचास परसेंट रिजर्व है एनर्जी, पचास परसेंट रिजर्व है। तुमने पढ़ा कितना, ढाई साढ़े तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे में तुमने सिर्फ पचास परसेंट एनर्जी खर्च करी है। और ये एनर्जी एक्सपेंडिचर जो हम बता रहे हैं ये बिल्कुल प्रैक्टिकल है। अब तीसरा हर्डल कब आएगा, जब तुम्हारे भैया पाँच घंटे या चार घंटे कंप्लीट हो जाएंगे। अब तुम्हें लगेगा अब तो चाहे मौत आ जाए हम उठेंगे और अब उठ के रहेंगे, तब तुम्हारी बॉडी का लगता है लगभग कितना, पचहत्तर से लेके पचासी परसेंट के बीच में, पचहत्तर से लेके पचासी परसेंट के बीच में, ये समझना मेरी बात में, पचहत्तर से पचासी परसेंट का टाइम वो टाइम होता है जब तुम्हें लगता है कि अब मेरी क्षमता बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, हम बिल्कुल चुस चुके हैं पूरी तरीके से, तब टाइम होता है कि हाँ चलो अब बॉडी को रिलैक्स दे दो। और काम तुम्हारी बॉडी का कितना हुआ है, पचहत्तर से पचासी परसेंट। अगर सौ परसेंट ट्राई करना है तो तुम्हारा जब ये चार पाँच घंटे का जो भी तीसरा जो शिफ्ट होती है वो ख़त्म होती है, जब तुम्हें लगता है सब कुछ खत्म हो गया है, तब तुम ये एक बार देखना पेपर की तरफ कि अभी तो पचासी हुआ पंद्रह बाकी है, खुद को एक बार बैठालना, एक घंटे तक फिर भी खींच ले जाओगे। लेकिन हम वो नहीं कह रहे हैं घंटे खींचो क्योंकि जरूरत नहीं है। चार तीन सात, सात से आठ घंटे की तुम्हारी पढ़ाई हो गई और इस सौ परसेंट के एक्सपेंडिचर के साथ। लेकिन इसको तुम सामने अपने नोट करोगे जब भी तुम पढ़ने बैठोगे, अपनी टेबल पे लगा लो कि ये तीन हर्डल हैं, पहले एक घंटे में हमारी सिर्फ पच्चीस परसेंट खर्च हुई है जब हम रुकने का मन कर रहा है। चालीस से साठ हमने सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, हम तुम्हारे ऊपर डिपेंड हो रहे हैं कि तुम्हें कितना लगता है कि पहली बार में तुम्हें उठने का कब मन कर रहा है। तुम्हारा अगर डेढ़ घंटे, देखो ये तुम्हारी बॉडी ही तुम्हें संकेत दे देती है सब कुछ। अगर तुम्हारा पहली बार उठने का मन कर रहा है ढाई घंटे में, इसका मतलब तुम भैया बारह घंटे वाले आदमी हो, ये ध्यान रखो। अगर तुम्हारा मन हो रहा है डेढ़ घंटे में तो इसका मतलब तुम सात से आठ घंटे वाले आदमी हो, तुम अपनी एनर्जी के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। ये लॉजिक है, इन चीज़ों को समझो। तो इस ग्राफ को अपने सामने लगा दो, पच्चीस साठ अस्सी, बस पच्चीस में पहली शिफ्ट, साठ में दूसरी शिफ्ट और तीसरी शिफ्ट में तुम धड़ाम। कोशिश तो करते हैं यार इन छोटी छोटी वीडियो से तुम्हें कुछ हेल्प हो सके, क्योंकि हमें तो नहीं करनी है जॉब, लेकिन जिसको करनी है उसको थोड़ी हेल्प मिल सके, इसलिए हम किताबें भी पढ़ते हैं। और दूसरी बात यह भी है कि हमें इस चैनल से पैसा भी कमाना है, है ना। तो कल फिर मिलते हैं इसी तरीके की वीडियोस के साथ, और मज़ा आ रहा है हमें तो तुम लोगों को मज़ा आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।